बंद नसें होंगी साफ, कोलेस्ट्रॉल होगा डेढ़ सौ से नीचे अगर आप खाएंगे ये चार चीज़ें रोज़। जी हाँ डियर फ्रेंड्स, मैं हूँ Dr. Seema Gupta, एक आयुर्वेदिक डॉक्टर, और जानते हैं कुछ चीज़ों के बारे में जिनको अगर आप अपनी डाइट में शामिल करते हैं तो आपका कोलेस्ट्रॉल धीरे धीरे करके डेढ़ सौ से नीचे आ जाएगा और आप हार्ट ब्लॉकेज के खतरे से बच जाएंगे। तो सबसे पहली चीज़ जो आपको अपनी डाइट में शामिल करनी है वो है गार्लिक यानी लहसुन। लहसुन खून को पतला करता है और आपके कोलेस्ट्रॉल को नॉर्मल करता है और ब्लड प्रेशर को नॉर्मल करता है। अगर आपका ब्लड प्रेशर कोलेस्ट्रॉल की वजह से हाई है या फिर अगर किसी और कारण की वजह से हाई है तो फिर कम नहीं होगा। इसके लिए आपको गार्लिक खाना है। तो कैसे खाना है? आपने गार्लिक यानी लहसुन को चबाकर खाना है, क्योंकि कुछ लोग लहसुन को साबुत निकल लेते हैं, इससे उसका असर इतना हो नहीं पाता क्योंकि आपकी बॉडी उसे इतना ज़्यादा तोड़ नहीं पाती, कम तोड़ पाती है। तो अगर आप उसे अपने मुंह में ले जाकर चबा लेंगे तो फिर वो डाइजेस्ट ज़्यादा होगा, जिससे अपना पूरा असर करेगा और आपके कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद करेगा। तो आपको एक से दो लहसुन की कलियां सुबह खाली पेट खानी है चबाकर। अगर आपको चबाने में दिक्कत होती है क्योंकि गार्लिक बहुत सख्त तीखा होता है, तो आप क्या कर सकते हैं कि आप गार्लिक की दो कलियों को पीस ले, कूट ले, फिर आप उसे दाल सब्जी में मिक्स कर लें। तो इस तरीके से आप गार्लिक को खा सकते हैं, वह भी उतना ही फ़ायदा करेगा। दूसरी चीज़ जो आपको अपनी डाइट में शामिल करनी है वो है ओट्स। ओट्स क्यों कोलेस्ट्रॉल को कम करते हैं? क्योंकि ओट्स में फाइबर की मात्रा अधिक होती है। अब ये फाइबर क्या करता है? फाइबर आपके इंटेस्टाइन में फालतू कोलेस्ट्रॉल को टॉयलेट के जरिए बाहर निकाल देता है, मल के जरिए बाहर निकाल देता है। तो अगर आप कोलेस्ट्रॉल को कम करना चाहते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको फाइबर खाना है और ओट्स में फाइबर की मात्रा बहुत अधिक होती है, तो ओट्स खाने से कोलेस्ट्रॉल कम होता है, ldl कोलेस्ट्रॉल कम होता है और आपके पेट की सफाई होती है, आंतों की सफाई होती है। तो आपको एक बाउल यानी एक कटोरी ओट्स दिन में एक बार ज़रूर खाने हैं। या तो नाश्ते में खा लीजिए या फिर आप रात के समय खा सकते हैं। इसका आप दलिया बनाकर खा सकते हैं। ओट्स के अलावा आप फाइबर की और भी चीज़ें खाइए जिसमें फाइबर ज़्यादा होता है, जैसे गाजर, मूली, कच्ची गोभी, कच्ची पत्ता गोभी यानी सैलेड के रूप में। अब तीसरी चीज़ आपको क्या खानी है? आंवला। आंवला भी कोलेस्ट्रॉल को कम करता है और कॉन्स्टिपेशन को दूर करता है, यानी पेट की सफाई करता है। तो आंवला भी वही काम करता है जो काम फाइबर करता है। लेकिन इसके साथ साथ आंवला में और भी बहुत सारे गुण होते हैं जिससे आपके शरीर को और बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। तो आंवला भी आप ज़रूर खाइए। अगर आंवला का सीज़न है तो आप कच्चा आंवला खाइए, ताज़ा एक आंवला चबा चबा कर खा सकते हैं। अगर सीज़न नहीं है तो आंवला के जूस का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आंवला के चूर्ण का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो पाँच से दस मिलीलीटर जूस आप एक दिन में पी सकते हैं और दो से तीन ग्राम आंवला चूर्ण पानी के साथ ले सकते हैं। चौथी चीज़ जो आपको खानी है वो है मेथी दाना। मेथी दाना भी कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। आपको एक चम्मच मेथी दाना रात को भिगो देना है और सुबह इस मेथी दाना को चबा चबा कर खा लेना है।
और साथ में पानी भी पी लेना है। मेथी दाना भी आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को बढ़िया बनाता है, आपके लिवर को भी तंदुरुस्त करता है, लिवर को क्लीन करता है, डिटॉक्स करता है और आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम को सही करता है। लेकिन इस वीडियो में हम जो डिस्कस कर रहे हैं वो है कोलेस्ट्रॉल को कम करना। तो इन चार चीज़ों को आप अपनी डाइट में शामिल करें, वेजिटेरियन फूड खाएं, फाइबर का इस्तेमाल ज़्यादा करें और सैर करें। सैर करने से क्या होगा कि आपका बुरा कोलेस्ट्रॉल तो कम होता ही है, साथ ही अच्छा कोलेस्ट्रॉल आपका बढ़ता है जिसे hdl कहते हैं। hdl आपके खून में जितना ज़्यादा होगा आपको हार्ट अटैक का खतरा उतना ही ज़्यादा कम होगा और नसों की ब्लॉकेज इससे कम होती है। तो आप सैर करें, साइकिल चलाएं, किसी भी तरह की एक्सरसाइज करें, उससे hdl cholesterol आपका बढ़ेगा जिससे आपकी नसों की सफाई होगी। तो फ्रेंड्स, आई होप आपके लिए वीडियो लाभदायक सिद्ध होगी। Thank you.